नमस्कार, मैं कशिश, आप देख रहे हैं NEXT9spiritual। निरंतर काऊ काऊ बोलने वाला कौवा एक छोटा पक्षी है जिसे दुष्ट समझा जाता है। यह छोटे छोटे जीव एवं अन्य अनेक प्रकार की गंदगी खाकर जीवन यापन करता है। अन्य पक्षियों की तुलना में इसे तुच्छ समझा जाता है, लेकिन इस बात से सभी अनजान होंगे कि मरने के पश्चात कौवे का शरीर औषधि के लिए प्रयुक्त होता है। किंतु श्राद्ध पक्ष में कौवे को भक्ति और विनम्रता से यथाशक्ति भोजन कराने की बात विष्णु पुराण में कही गई है। पितरों का प्रतीक मानकर श्राद्ध पक्ष के 15-16 दिनों तक भोजन कराया जाता है। भादो महीने के 16 दिन कौवा हर घर की छत पर मेहमान बनता है। ये 16 दिन श्राद्ध पक्ष के दिन माने जाते हैं। कौवा एवं पीपल को पितृ प्रतीक माना जाता है। इन दिनों कौवे को खाना एवं पीपल को पानी पिलाकर पितरों को तृप्त किया जाता है। हमारे पुराने ज़माने में एक परंपरा चला चली आ रही है कि यदि किसी के सर पर कौवा बैठ जाए तो वह अपने रिश्तेदारों को झूठा पत्र लिखता है कि उसकी मृत्यु हो गई। इस प्रकार की खबर सुनकर परिजन शोक करते हैं। उसी दिन दूसरा पत्र मिलता है कि यह खबर निराधार है। कौवा सिर पर बैठने से ऐसी खबर दी गई थी। कहते हैं कि इस प्रकार की खबर उड़ाने से उस पर आई विपत्ति टल जाती है। कौवा जब घर की छत पर आवाज़ करता है तब कहते हैं कि घर में कोई मेहमान आएगा। यह बात अक्सर सच भी साबित होती है। कौवे के संबंध में इस तरह के कई शुभ और अशुभ संकेत हैं जो यहाँ पाठकों के लिए प्रस्तुत हैं। कौवे शुभ और अशुभ के संकेत जानें। कौवे की चोंच में फूल पत्ती हो तो मनोरथ की सिद्धि होती है। यदि गाय की पीठ पर बैठकर अपनी चोंच रगड़ता हुआ दिखे तो उसे उत्तम भोजन की प्राप्ति होती है। सूखा तिनका अपनी चोंच के लिए दिखे तो धन लाभ होता है। कौवा अनाज के ढेर पर बैठा मिले तो धान्य लाभ होता है और गाय के सर पर बैठा मिले तो प्रियजन से भेंट वार्ता होती है। ऊंट की पीठ पर बैठा मिले तो यात्रा कुशल होती है। यदि सुअर की पीठ पर कौवा बैठा दिखाई दे तो विपुल धन की प्राप्ति होती है। यदि कौवा धूल में लोटपोट होता दिखाई दे तो उस स्थान में वर्षा होती है। कौवे के अंडों की संख्या से भी शुभाशुभ की भविष्यवाणी की जा सकती है। यदि कौवा एक ही अंडा दे तो इसे करुणा कहा जाता है। इससे अच्छी वर्षा और अच्छी पैदावार के संकेत समझना चाहिए। इससे प्रजा में प्रसन्नता रहती है। यदि दो अंडे दे तो इसे अग्नि कहा जाता है। ऐसी स्थिति में अल्प वर्षा होती है। खेतों में डाला गया बीज अंकुरित नहीं होता, प्रजा भी दुखी होती है। तीन अंडों को वायु कहा जाता है। यह भी शुभ संकेत नहीं माना जाता। फसल को पशु पक्षी नष्ट कर देते हैं। कौवा यदि चार अंडे दे तो इसे इंद्र कहा जाता है। इसे अत्यंत शुभ माना गया है। यात्राओं में विचार, यात्रा करने से पहले कौवे को दही चावल का भोग लगाने से यात्रा सफल होती है। यदि कौवा बाएं तरफ से आकर भोग का ग्रहण करता है तो यात्रा निर्विघ्न संपन्न होती है। यदि कौवा पीठ पीछे से आता है तो प्रवासी को लाभ होता है। वहीं दाईं तरफ से उड़कर बाईं तरफ आ जाए तो भोग ग्रहण करे तो यात्रा में सफलता मिलती है, अन्यथा विपरीत फल मिलता है।
यदि कौवा सामने से आकर भोग ग्रहण करे और पैर से सिर खुजलाए तो कार्य सिद्ध होता है। यदि भोग ग्रहण कर उड़कर कौवे की पाल पर जाकर बैठ जाए तो नदी तट पर जा जा बैठे या जलपूर्ण घट घाट पर जा बैठे तो कोई वस्तु आ, मिलती है। मुकदमे में जीत होती है और धन्य धान्य में भी वृद्धि होती है। अगर हवेली अथवा अटारी पर या हरे भरे वृक्ष पर जा बैठे तो अकस्मात धन लाभ मिलता है। यदि कौवा अपनी चोंच में फल, रोटी या मांस का टुकड़ा दबाए दिखाई दे तो अभिष्ट कार्य की सफलता होती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।